वेल, तो hey guys welcome to my channel my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है Normy Wrestling में। एंड इस वीडियो के अंदर बात करने वाले कि WWE हमें यहाँ पर जल्द ही नए टाइटल डिजाइन बेल्ट को लाने वाली है। इसको लेकर यहाँ पर हमें काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिल चुकी है और कब तक हमें ये एक्सपेक्टेड है कि नए टाइटल देखने को मिलेंगी, तो इसको लेकर यहाँ पर काफ़ी बड़ी अपडेट है। तो इस थिंग के ऊपर डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एंड क्या Roman Reigns यहाँ पर मल्टी पर्सन मैच में कंपीट करते हुए दिखाई देंगे, क्या वो हमें एक फैटल फोर वे टाइप के मैचेस में कंपीट करते हुए दिखाई देंगे, तो इसको भी लेकर यहां पर एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिल रहा है। तो इस थिंग के ऊपर भी डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। एंड ऑल्सो यहां पर हमें एक और काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट देखने को मिल रही है जो कि मंडे नाइट Raw के व्यूअरशिप की तरफ से और टिकट सेलिंग स्मैकडाउन की भी काफी खतरनाक देखने को मिली है, तो उस थिंग के ऊपर ही बात करेंगे। एंड और भी अच्छी खासी अपडेट होने वाली है इस वीडियो के अंदर, तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके, तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। तो टॉपिक की शुरुआत करते हैं और ये हमें देखने को मिल रहा है स्मैकडाउन के टिकट सेलिंग को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि 30 सितंबर का जो हमें स्मैकडाउन देखने को मिलेगा विनीपेग में, तो यहां पर हमें काफी बढ़िया टिकट सेलिंग देखने को मिली है। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि विनीपेग की क्राउड की जो यहां पर हमें कैपेसिटी देखने को मिल रही है वो 9033 है, यानी कि 9033 यहां पर हमें टोटल कैपेसिटी देखने को मिल रही है। और जो टिकट सेल हमें यहां पर होते हुए दिखाई दे चुके हैं वो 8733 है, यानी कि 8733 यानी कि 8733 टिकट्स यहां पर सेल होते हुए दिखाई दे चुके हैं। और अवेलेबल टिकट यहां पर सिर्फ 300 है, यानी कि 300 टिकट सिर्फ यहां पर अवेलेबल है। तो ये काफी बड़ी अपडेट यहां पर देखने को मिल रही है और स्मैकडाउन पूरी तरीके से कह सकते हैं कि सोल्ड आउट होते हुए दिखाई दे चुका है और 300 टिकट है तो ये तो हमें मतलब एक दो दिन के अंदर ये भी खत्म हो जाएगा। तो ये काफी बड़ी बात देखने को मिल रही है। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है राउडी रोंडा राउजी की तरफ से। तो राउडी रोंडा राउजी ने एक काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग और बढ़िया बात कही है WWE फैंस के लिए और यूएफसी फैंस के लिए। वैसे पहले ही बता दूं कि ये वाली जो अपडेट है इसको सुनकर कुछ यूएफसी फैंस जो कि ऑफेंड हो जाएंगे और WWE फैंस तो काफी ज्यादा खुश होने वाले, तो सुना देता हूं। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि रोंडा राउजी अपने रिसेंट के गेमिंग लाइव स्ट्रीम में काफी कुछ कहते हुए दिखाई देती है यूएफसी फैंस को लेकर और WWE फैंस को लेकर, जहां पर उनका यह कहना था कि जो यूएफसी फैंस होते हैं वो काफी ज्यादा केयर करते ही नहीं है अपने फाइटर्स को लेकर। इवन जो लोग पसंद करते हैं अपने फेवरेट फाइटर को, उन फाइटर्स को भी जो कि ज्यादा देर तक वो पसंद नहीं करते। तो ऐसा कुछ यहाँ पर रोंडा राउजी कहते हुए दिखाई देती हैं, यानी कि फैंस केयर नहीं करते अपने उस फाइटर को लेकर, यानी कि यूएफसी के फाइटर्स को लेकर। तो ये कुछ यहाँ पर रोंडा राउजी का कहना था। और यहाँ पर WWE फैंस को भी लेकर यहाँ पर रोंडा राउजी का कहना था, जहां पर यह कहते हुए दिखाई देती है कि WWE फैंस काफी ज्यादा केयर करते हैं अपने रेसलर्स को लेकर, अपने फेवरेट रेसलर को लेकर और WWE के रेसलर्स को लेकर। तो ये कुछ यहाँ पर रोंडा राउजी का कहना था, यानी कि क्लियरली यहाँ पर रोंडा राउजी कहते हुए दिखाई देती हैं कि यूएफसी के जो फैंस होते हैं वो अपने फाइटर्स के बारे में उतना केयर नहीं करते हैं, उतना ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन यहाँ पर जो WWE फैंस होते हैं वो अपने रेसलर्स को लेकर अपने सुपरस्टार्स के बारे में काफ़ी ज़्यादा केयर करते हैं। तो ये कुछ यहाँ पर रोंडा राउजी कहते हुए दिखाई देती है, जो कि एक फॉर्मर यूएफसी सुपरस्टार है, यूएफसी हॉल ऑफ फेमर है और यहाँ पर WWE सुपरस्टार हमें देखने को मिल रही है। तो भाई वो अपने एक्सपीरियंस से बता रही है, जो कि काफ़ी बड़ी बात है। और I think मुझे लगता है कि यही रियलिटी है जो कि रोंडा राउजी यहाँ पर बताते हुए दिखाई दे रही है, क्योंकि इनका करियर तो दोनों जगह सक्सेसफुल देखने को मिला है। तो आपका क्या ओपिनियन है इस थिंग के ऊपर, वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। एंड I know कि एज अ यूएफसी फैन आप लोग जरूर हर्ट हो रहेंगे, तो कमेंट सेक्शन में इतनी रोने की जरूरत नहीं है। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है इस हफ्ते के मंडे नाइट Raw के व्यूवरशिप की तरफ से। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि इस हफ्ते का जो हमें मंडे नाइट Raw का व्यूवरशिप देखने को मिला है, ये हमें थोड़ा बढ़ते हुए दिखाई दिया है, क्योंकि पिछले हफ्ते जो हमें व्यूवरशिप देखने को मिली थी जो कि ओवरनाइट थी, वो 1.594 मिलियन देखने को मिली थी, 1.594 मिलियन की। और यहाँ पर जो इस हफ्ते की व्यूवरशिप देखने को मिली है वो 1.674 मिलियन की देखने को मिली है, यानी कि यहाँ पर थोड़ी बहुत अच्छी खासी बढ़ोतरी देखने को मिली है। 1.674 मिलियन व्यूवरशिप यहाँ पर देखने को मिली है। तो ऑफकोर्स काफ़ी अच्छी खासी बढ़ोतरी थोड़ी बहुत देखने को मिली है व्यूवरशिप के अंदर। तो होप करते हैं कि आने वाले समय में वापस से एक बार फिर से ट्रैक पे आते हुए दिखाई दे जाए 2 मिलियन वाले। तो देखते हैं वैसे हमें क्या कुछ देखने को मिलता है मंडे नाइट Raw को लेकर आने वाले समय में। और आने वाले समय में तो भाई मंडे नाइट Raw का सीजन प्रीमियर भी देखने को मिलेगा, तो 2 मिलियन पार तो जरूर हमें देखने को मिलेगा ही। तो ये भी ओवरऑल देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि हमें क्या कुछ देखने को मिलता है आने वाले फ्यूचर में मंडे नाइट Raw को लेकर। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं, तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है WWE लाइव इवेंट्स को लेकर। तो WWE यहाँ पर बहुत सारे लाइव इवेंट को कैंसिल करते हुए दिखाई दे रही है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर देखने को मिली है रसल टिक्स की तरफ से एंड ऑल्सो और भी मल्टीपल सोर्सेज की तरफ से यहाँ पर अपडेट ये देखने को मिल रही है कि WWE जो कि अपने बहुत सारे इवेंट को कैंसिल करते हुए दिखाई दे रही है, जो हमें लाइव इवेंट देखने को मिलते हैं, जिनमें से 16 अक्टूबर का लाइव इवेंट एंड ऑल्सो 9 अक्टूबर का भी लाइव इवेंट जो कि कैंसिल होते हुए दिखाई दे चुका है। तो 16 अक्टूबर का जो हमें लाइव इवेंट देखने को मिलने वाला था एरिजोना में, इसको कैंसिल कर दिया गया है। एंड ऑल्सो यहाँ पर 9 अक्टूबर का जो हमें लाइव इवेंट देखने को मिलने वाला था, जो कि आई थिंक संडे स्टनर था, तो इसको भी यहाँ पर कैंसिल कर दिया गया है। तो ये दो शोज हमें यहाँ पर कैंसिल होते हुए दिखाई दे चुके हैं और पास्ट में भी हमें 2-3 शोज जो कि कैंसिल होते हुए दिखाई दे चुके हैं। तो यहाँ पर एक का तो रीज़न देखने को मिल रहा है, जो 9 अक्टूबर का शो था वहाँ पर हमें टिकट सेलिंग बढ़िया नहीं देखने को मिल रही थी, लेकिन 16 अक्टूबर का जो हमें कैंसिल होते हुए दिखाई दिया है शो, तो इसको लेकर कोई रीज़न तो नहीं देखने को मिला है। तो अब देखते हैं भाई इन फ्यूचर हमें लाइव इवेंट को भी लेकर काफ़ी कुछ करते हुए दिखाई दे WWE तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो शोज में अभी तो फिलहाल के टाइम पे जो लाइव इवेंट करवाते हुए दिखाई दे रही है WWE, उसकी काफ़ी अच्छी खासी हालत तो देखने को नहीं मिल रही है। होप करते हैं कि आने वाले समय में हालत काफ़ी बढ़िया देखने को मिले।
अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Fandango की तरफ से। तो Fandango को I think बहुत लोग जानते रहेंगे, कुछ लोग तो भूल गए रहेंगे, तो भाई भूलो मत, Fandango हमें WWE के अंदर ही देखने को मिलते थे, WWE सुपरस्टार थे। तो यहाँ पर हमें Fandango को लेकर एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग अपडेट ये देखने को मिल रही है कि Fandango हमें जल्द ही जो कि टीवी टैपिंग्स पे देखने को मिलने वाले हैं, जो कि किसी कंपनी के साथ में। अब ये हमें कौन सी कंपनी देखने को मिलेगी इसको लेकर यहाँ पर जो कि Fandango कुछ भी रिवील नहीं करते हैं, लेकिन इनका यही कहना था कि आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर वो हमें किसी टीवी टैपिंग्स पे देखने को मिलेंगे किसी कंपनी के साथ में एवरी वीक। तो ये कुछ यहाँ पर Fandango हिंट करते हुए दिखाई देते हैं। और ऑल्सो हम सभी लोग जानते हैं कि Fandango कहाँ से बिलोंग करते हैं और कहाँ पर उन्होंने ज़्यादा वक्त बिताया है, वो है WWE। सो ऐसे में स्पेकुलेशन काफ़ी ज़्यादा जो कि तेज़ हो चुकी है कि Fandango हमें WWE के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ यहाँ पर हमें अपने लाइव स्ट्रीम के अंदर रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि आने वाले समय में Fandango हमें जो कि किसी कंपनी के साथ टीवी टैपिंग्स पे देखने को मिलेंगे, तो यानी कि वो टीवी पे हमें जल्दी रिटर्न करते हुए दिखाई देने वाले हैं। तो ये काफ़ी बड़ी गुड न्यूज़ देखने को मिल रही है Fandango के फैंस के लिए, अगर वो होंगे तो। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये अपडेट है जो कि WWE के टाइटल्स को लेकर। तो यहाँ पर हमें WWE के टाइटल्स को लेकर सीन रॉस की तरफ से काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिलती है फाइटफुल सेलेक्ट के सीन रॉस की तरफ से, जहां पर इनका ये कहना था कि WWE यहाँ पर जो कि बहुत ही अच्छे खासे तरीके से तीन नए सेट्स जो कि तैयार कर चुकी है WWE titles को लेकर, और यहाँ पर ये जो तीनों नए सेट्स हैं ये हमें जल्द ही टीवी टैपिंग्स पे भी देखने को मिलने वाले हैं। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट यहाँ पर देखने को मिल रही है और हो सकता है कि जो सुपरस्टार्स हैं वो हमें इन टाइटल्स को जल्द ही लाते हुए दिखाई दे जाएं और बहुत सारे सुपरस्टार बैक स्टेज में जो कि इन टाइटल चेंजेस को लेकर, जो कि डिज़ाइन को लेकर, तो यहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा एग्री करते हैं कि नई टाइटल डिज़ाइन यहाँ पर मिलनी चाहिए। तो ये कुछ यहाँ पर अपडेट देखने को मिल रही है। एंड ऑल्सो Raw और SMACKDOWN के साथ साथ में यहाँ पर हमें एनएक्सटी के भी कुछ टाइटल्स के जो कि डिजाइन चेंज होते हुए दिखाई देंगे। सो अपडेट्स हमें यहाँ पर यही देखने को मिल रही है कि WWE के तीन नए सेट्स जो कि WWE titles के तैयार हो चुके हैं और वो टाइटल्स हमें जल्दी देखने को मिलेंगे और एक्सपेक्टेड डेट भी यहाँ पर बताया जा रहा है कि हमें कब तक देखने को मिल सकते हैं। तो जो हमें Raw और SMACKDOWN का सीजन प्रीमियर का शो देखने को मिलेगा तो WWE वहां पर हमें इन नए टाइटल्स को लाते हुए दिखाई दे सकती है। ये एक जस्ट स्पेकुलेशन है, यानी कि हमें नए सीजन प्रीमियर के तौर पे, यानी कि नए शुरुआत करते हुए Raw और SMACKDOWN की इन टाइटल्स को लाते हुए दिखाई दे सकती है। तो ऐसा कुछ यहाँ पर बताया जा रहा है। तो देखते हैं भाई हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। तो जो हमें नए टाइटल डिजाइन है, मे भी हो सकता है कि सीजन प्रीमियर के शो पे यानी कि Raw और SMACKDOWN के यहाँ पर हमें WWE इंट्रोड्यूस करवाते हुए दिखाई दे जाए नए टाइटल्स के साथ में सुपरस्टार्स को। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो भाई ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है ड्रू मैकेंटायर की तरफ से। तो ड्रू मैकेंटायर जो कि रिसेंट के एनबीसी के इंटरव्यू में काफी इंटरेस्टिंग थिंग्स रिवील करते हुए दिखाई देते हैं अपने आप को लेकर, जहां पर ड्रू मैकेंटायर का यह कहना था कि वो हाइट से काफ़ी ज़्यादा डरते हैं। तो ये कुछ यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर कहते हैं, जो कि सिक्स फुट एट के आई थिंक मुझे लगता है ड्रू मैकिंटायर है, वो बंदा हाइट से डरता है। एंड ऑल्सो ड्रू मैकिंटायर का ये भी कहना था कि वो काफ़ी ज़्यादा वर्स्ट फॉल लिए थे जो कि हेल इन ए सेल में देखने को मिला था रैंडी ऑर्टन के साथ में। एंड जो हेल इन ए सेल के मैचेस हैं उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद भी नहीं है। तो ये कुछ यहाँ पर ड्रू मैकिंटायर का कहना था। एंड ऑल्सो ड्रू मैकिंटायर को जो कि ऊंचाइयों से डर लगता है, तो ये कुछ ड्रू मैकिंटायर एनबीसी के स्पोर्ट्स पे रिवील करते हुए दिखाई देते हैं, जो कि बहुत सारे सुपरस्टार ऐसे हैं जो रिवील नहीं करते, लेकिन ड्रू मैकिंटायर यहाँ पर हमें रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि क्या दिक्कतें हैं हेल इन ए सेल मैच को लेकर और उनकी हाइट्स को लेकर। तो ये कुछ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स हैं वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। वैसे अगले अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि ऑस्ट्रेलिया के पार्टनरशिप को लेकर WWE की। तो WWE नेटवर्क जो हमें देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलिया का, वो हमें हो सकता है कि बिंग पे देखने को मिलेगा। हो सकता है क्या, ये कंफर्म हो चुका है कि हमें बिंग पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पर WWE जो कि ट्वेंटी ईयर्स का डील कंप्लीट करते हुए दिखाई दे चुकी है ऑस्ट्रेलिया के साथ में, और हमें ऑस्ट्रेलिया में जो WWE नेटवर्क है वो बिंग पे देखने को मिलेगा। तो ये काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिल रही है ऑस्ट्रेलियन लोगों के लिए। अगर आप ऑस्ट्रेलिया से तो हिंदी अगर समझते हैं तो ऑफकोर्स ये अपडेट आपके लिए ही है। वैसे अगले अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। सो Roman Reigns यानी कि head of the table tribal chief हमें हो सकता है कि फैटल फोर वे टाइप के मैचेस में कंपीट करते हुए दिखाई देंगे आने वाले एक पेपर व्यू के अंदर। और ये पेपर व्यू हमें कोई और नहीं, ये डे वन पेपर व्यू देखने को मिल सकता है। सो WWE यहाँ पर इस मैच को लेकर जो कि टॉक्स में है कि आने वाले समय में मे बी Roman Reigns एक मल्टी पर्सन मैच के अंदर कंपीट करते हुए दिखाई दे जाए, जो कि फैटल फोर वे टाइप का मैच हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। और ये जरूरी नहीं है कि फैटल फोर वे ही देखने को मिले, मे बी ट्रिपल थ्रेट हो सकता है, मे बी फैटल फोर वे हो सकता है। सो कुछ रिपोर्ट्स हमें यहाँ पर ऐसी देखने को मिल रही है कि WWE यहाँ पर आने वाले समय में Roman Reigns के लिए एक मल्टी पर्सन मैच रखते हुए दिखाई दे सकती है, जो कि हमें एक अपोनेंट से तो ज़्यादा ही देखने को मिलेगा, जो कि ट्रिपल थ्रेट या फिर फैटल फोर वे टाइप का मैचेस हमें देखने को मिलेंगे, जो कि डे वन पेपर व्यू के अंदर एक्सपेक्टेड है। सो करंटली हमें यहाँ पर यही अपडेट देखने को मिल रही है कि may be W multi person match करवाते हुए दिखाई दे सकती है डे वन के अंदर। तो ये एक अर्लियर अपडेट है, मे बी आने वाले समय में प्लान्स में चेंजेस भी देखने को मिले, लेकिन यही बात है कि हमें आने वाले समय में WWE मे भी कंसिडर कर सकती है और कंसिडर करने वाली है एक फैटल फोर वे या फिर मल्टी पर्सन टाइप का मैच जो कि Roman Reigns के लिए। तो देखते हुए हमें क्या कुछ देखने को मिलेगा। तो आप लोगों का जो भी ओपिनियन है कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बता देना। वेल, वैसे अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना है कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो ऐसे लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आरकेओ था लगाया।